गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज हम आपके टैक्टिकल की बारे में एक वीडियो बनाने जा रहे हैं यह आप पहचान रहे होंगे कि यह कौन सा पौधा है कौन सा प्लांट है यह ब्लैक क्राम है उर्द और इसमें इमेस्कुलेशन और पॉलिनेशन कैसे करते हैं यह हम आपको बताएंगे सबसे पहले इमेस्कुलेशन और पॉलिनेशन करने के लिए हमें किस-किस चीजों की जरूरत होती है पहले हम वो देख लेते हैं तो emasculation और pollination के लिए हमें seizure की जरूरत है ओके next ये needle चाहिए आपको needle की जरूरत है you need this tag इस tag की जरूरत है ऐसा tag आपके पास होना चाहिए ये आप खुद से भी बना सकते है ठीक forcep चाहिए और एक envelope चाहिए ये envelope आपको butter paper आते है उसका बनाना होता है ये butter paper का बनता है ठीके इस तरह गई ये तो मैंने आपको बस समझाने के लिए एक normal paper का बनाया है ठीके अगर आप normal paper का बनाकर bagging करेंगे तो वो morning के time तक पूरा हो सकता है कि वो फट जाए या फिर भीग जाए थोड़ा सा बारिश होने की वैसे कुसी भी रेजन से तो आपको butter paper की जरूरत है उसके आपको bag बनाने होते है ठीक है इतनी चीजों की जरूरत है और pencil की जरूरत है ठीक है तो अब हम emasculation सबसे पहले तो emasculation क्या होता है emasculation में हम क्या करते है एंथर्स को remove कर देते हैं जो एंथर्स होते हैं उन्हीं remove कर देते हैं और neck तो emasculation कब करते हैं हमेशा emasculation शाम के टाइम में करते हैं 4-5 बजे के approach emasculation करते हैं और pollination morning में करते हैं ठीक है तो emasculation करने के लिए हमें यह मैंने 2-3 प्लांट आपके लिए मंगवाया है यह कहीं से arrange किया है ताकि मैं आपको बता सकूँ कि कैसे करते हैं तो अब emasculation करने के लिए हमें सबसे पहले बड़ की जरूरत है कि हम किस तरह के बड़ में emasculation कर सकते हैं ठीक है अब आप देख रहे हैं कि यहां पर जो भी 2-3 प्लांट रखा हुआ है जैसे कि अभी मैं एक प्लांट लेती हूं यह प्लांट है इसमें आपको कहीं बड़ दिख रहा है अगर दिख रहा है तो देखिए यहां पर अभी बड़ हो रहा है बड़ अभी बहुत इमैच्चूर है यह मैच्चूर नहीं है तो हम इसमें इमैस्पॉलेशन नहीं कर सकते हैं बहुत छोटा है यह भी अभी काफी छोटा है इसमें भी नहीं कर सकते हैं ठीक है अभी इस वाले और इस वाले में देखिए इसमें भी अभी bird formation हो रहा है, हुआ नहीं है, ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं, इसमें देखिए, यहाँ पे जो flower है, इसमें pollination हो चुका है, ठीक है, pollination हो चुका है, एक flower में, हाँ, और एक और बात, black pram का flower है, उसमें, वो self pollinated है, self pollinated crop है, black pram, और उसका flower क्या है, चैस्मो गैमेस है, means, pollination after pollination, उसका, वो open हो जाता है, flowers open, pollination के बाद क्या होता है, कि flower open हो जाता है, ठीक है, तो इसको आप देख सकते हैं, कि इसमें pollination हो चुका है, ठीक है, इसमें भी हो चुका है, देखे, flower open हो गया है, इसमें भी pollination हो चुका है, ठीक है अब ये वाला देखिए अभी जो अभी एक बड़ फॉर्म हो रहा अभी फ्लावर नहीं फॉलनेशन नहीं हुआ है ये इमैच्योर बड़ है इस ये कहसा है इमैच्योर बड़ है अभी मैच्योर नहीं है पूरा ग्रीन है ये भी पूरा ग्रीन ग्रीन है ये भी इमैच्योर ह तो हमको इस प्लावर में से कुछ नहीं मिला ठीक है नेक्स हम लेते हैं दूसरा प्लावर अब देखिए इसमें क्या है इसमें भी क्या है जो फ्लावर है उसमें पॉलिनेशन हो चुका है इसको भी हम नहीं चूज कर सकते हैं ठीक यह देखिए इसमें भी पॉलिनेशन एक त अब इस बड़ को आप अगर देख सकते हैं तो देखें क्लियर दिख रहा है तो यह बड़ जो है इस बड़ को हम ले सकते हैं क्योंकि यह पूरा पूरी तरह से मैच्वर भी नहीं हुआ है और अभी इमैच्वर भी नहीं है तो हमको ऐसा बड़ चूस करना है या फिर हम यह बड़ भी ले सकते हैं यह देखें यह भी जो थोड़ा सा हमको ओपर से देख क्या आपको यल्लो यल्लो लगे मतलब अब इसमें पॉलीनेशन होने वाला है तो पॉलीनेशन होने से पहले ही हमें इमैस्कुलेशन कर देना है क्योंकि हमें क्या करना है clockwise दूसरे plant का एंथर लाके इस से इसको पॉलिनेज करना है क्योंकि वह इसमें character transfer करना चाहते हैं ओके तो हमें इसको transfer करना है जैसे अगर मैंने यह बड चूसको किया है तो अब हम needle की help से इस needle की help से इस बड को open करें इसमें पॉलिनेशन करते करते यह टूट जाता है बहुत ही ठीक है इसको हम यह लाइन आप देख रहे हैं यह एक लाइन जो आपको दिख रहे हैं इसी पर हम अपना निडिल एक बार हलके हाथ से चलाएंगे और यह उपन हो जाएगा एक बार जब हो गया तो एक बार हलका सा लगाएंगे निडिल और यह फ्लावर पूरा ओपन हो जाएगा कि बहुत ही ध्यान से करना होता है इसको देखें इस निडिल से जब आप करेंगे हाँ और इसका जो इस्टेमेन है और आफ प्ल जब से का मैं ऑजे यह पज़वर रहें दिख रहा है कुछ इसमें आपको हल्का सब्सक्राइब करना यह नौ एक साथ होते यह नाइन जो हैं वह एक साथ है और एक यह पूरा अकेला है यह देखें कि यह निकल गया हां यह देखे यह अकेला है जो यह है वह सिंगल है इसमें अरेंज कैसे होता है 9 प्लस 1 कंडिशन में इसमें जो इस्टेमेंस हैं वह अरेंज होते हैं ठीक है मतलब कि 9 एक साथ लगे होते हैं जुड़े रहते हैं नौ जो कि इसे भी हम आपको दिखाते हैं नव्, एक साथ इसके साथ जुड़े है, जो मैंने इस निडिल से असे को दबाया है और एक आपको यह जाए पूरल दिख रहा है और बव्यक्वोट अजिकुन होकर करना है investigaire यह को क्या है ग्याँ जो एक कि आप आप में बवक दिखा दिया है अब हमको जो नौ एक साथ लगे हैं वो हम आपको दिखाते हैं ये देखें ये नौ एंथर इसमें एक साथ लगे हैं दिख रहा है ये देखें ये इसमें एक साथ नौ एंथर लगे हुए हैं ठिक अगर आप इस आपके पास किसी के पास ग्रीन ग्राम ब्लैक ग्राम का अगर प्लांट कहीन मिल जाता है तो आप काउंट करेंगा इसमें 9 हैं और एक जो है वह अलग से तो यह 9 प्लस 1 इसको डाया डेल फस में कहते हैं रहेर हैं वह ना 1 9 साथ होते हैं जो कि इसमें लगे हैं एक मैने चला इंग आप षिक का इसको धीर नहीं फीमेल पार्ट को डिस्टर्ब नहीं करना है इसको धीरे से हम इसको हटा देंगे जैसे यह मैंने एंथर ले लिया ठीक है इसको धीरे से बस एंथर को हमको 9 प्लस 1 का रिमूब करना है अब यह मेरा इमैस्कुलेशन हो गया ठीक है अब इसको कुछ नहीं करना है बस इमैस्कुलेशन हो गया इमैस्कुलेशन के बाद हमें इसे जो एंवलक मैंने आपको बताया था यह तो पेपर बैक का है इस एंवलक से यह काफी बड़ा है क्योंकि इसका फ्लावर बहुत छोटा होता है और प्लांट भी काफी चोटा होता है तो इस envelope से हम इसकी bagging कर देंगे मतलब कि जो bird जिस bird में मैंने किया है उसको actually बहुत हलका होता है तो हम इसके पूरा plant एक किसी plant का ऐसे ले करके उसके साथ इसकी हम bagging कर देंगे और इसको cover कर देंगे ताकि किसी और का pollen इसमें यहाँ पेपर क्लिप लगा देते हैं यह आपकी bagging हो गई ठीक है पेपर क्लिप लगा के इसको evening में करते हैं emasculation, शाम में करते हैं emasculation करके इसको छोड़ दिया ठीक, अब next morning में जब हम आएंगे नहीं दुझा झाखे तो हम फिर से हमें विसा pollen search करना है पहले तो bag खोलने से पहले हमें pollen search करना है की हम कैसे bird selection करना है, pollination के लिए Пон, का रच से, कैसे रच से, कैसा bird search करेंगे और pollen search करने के लिए, हम हमें जिस भी variety दिसे pollen transfer करना है उस वराइटी के प्लांट में से हम वैसा ही बढ़ सेलेक्ट करेंगे जैसा बढ़ हमने सेलेक्ट किया था इमस्कुलेशन के लिए कि जिसमें पॉलिनेशन न हुआ हो और अभी वह थोड़ा सा मैचूर कंडिशन में हो और हमें ऐसा लग रहा हो कि अभी बर्स होने वाला है तो हम उसको क्या करेंगे लेकर आएंगे और जैसे अब मैंने मैं इसको फिर हम इस बैक को हम लोग हटा दें इस ब्लड को हम प्लक कर देंगे तोडएंगे इसको तोड़ने के बाद इसको प्लांट के पास जहां पे हमने इमस्कुलेशन किया है वहीं पे इसको ओपन करके इमेडियेटली जैसे ही ओपन करेंगे क्योंकि मॉर्निंग के टाइम में पॉलिनेशन होता है साथ से आठ की बज़े के बीच में इसको ओपन करके बड को स्वरी यह अब दिख रहा होगा यह बड को ओपन करके और हम सीधे क्या करेंगे ऐसी बड को ओपन करके इस इमस्कुलेशन के फ्लावर में ऐसे इसको रब कर देंगे एमिदेख रहे हैं, एसे इसको ृब करके थोड़ा सा तो इस सारे जो पॉलेन है, एंथर हो तो ओर्णिंग में बर्स्ट होते हैं, तो पॉलेन जो है वो पॉ doughwood और पॉर्ड एुद्रम में होता है उस बड़ का हमारा कोई काम नहीं वह वाला बड़ जिससे पॉलिनेशन किया तो हटा देंगे और इसके बैगिंग फिर से कर देंगे यह एक्चुली टेंपरेरी बैग है जो बस आपको बताने के लिए मैंने बनाया है ठीक है इसके बैगिंग कर देंगे इसमें पेपर करना है कि कैसे हम पहचानेंगे किस प्लांट में मैंने कब इमैस्कुलेशन किया था और कब पॉलिनेशन किया था इसका मेल प्लांट कौन सा है जहां से मैंने पॉलिन लिया है फिमेल क्या है तो मेल और फिमेल हम यहां पे इसमें मेल प्लांट और फिमेल प्लांट के एंट लृट को फॉलिशन किया है FRE या में 15 दिन के बाद जैब कि आपके पॉलियाशन किया था उसमें goose formation या नहीं हुआ है बैग अटाएंगे after 15 देज और इसको चेक करेंगे कि इसमें goose formation हुआ है या नहीं हुआ है तो आपको 15 05 kag आपको यह पता चल जाएगा कि हाँ मैंने जो किया है वो success हुआ या नहीं हुआ unsuccess भी हो सकता है अगर आपने emasculation के time जरासा भी लापरवाही की और female part अगर touch हो करके damage हो गया pin से कहीं इसको मतब कुछ disturb हो गया तो फिर वो pollination नहीं होगा उसमें ठीक है और तो इसलिए हमको बहुत ही carefully pollination करना है और emasculation करना है especially उसके बाद pollination करना है तो मैं सब आप लोगों से ही request करूँगे कि एक बार आप लोग जरूँ ट्राइ करिए ऐसे ही आप भी घर पे लाकर जैसे मैं इसको लाकर के एक आद प्लांट को यह possible था इसलिए मैंने इसको घर पे मंगवा करके आपको एक दिखाया है सिखाया है कि कैसे करते हैं ठीक है और आप भी इसको लाकर के दो दिन प्लांट अगर कहीं से possible है तो आप घर पे practice कर सकते हैं आपको दो तिन प्लांट में काफी मिल जाएंगे बड़ जिसमें आप एक आद उपन करके तो ट्राइ करीं सकते हैं कि हम कैसे कर सकते हैं ठीक है तो यह था ब्लैक ग्राम का इमैस्कुलेशन और पॉलिनेशन इसके बारे में हम आपको एक आद वीडियो और अपडेट करेंगे क्योंकि अभी प्लांट था तो प्लांट मुझे तुरंट में वीडियो बनाना बहुत जरूरी था अदर्वाइस यह बेकार हो जाता अल्रेडी यह थोड़ा बहुत सूख गया है तो इसलिए मैं इमेडियेटली वीडियो बना लिया मैंने क्योंकि प्लांट फिर टाइम का वेट नहीं करता है और यह काफी टाइम से फिर और भी सूख जाता इसलिए मैं तुरंट वीडियो बना लिए बाकी मैं इमेस्कुलेशन और पॉलिनेशन से रिलेटेड या इस प्लांट से रिलेटेड इस प्लांट से रिलेटेड और जो भी इंफॉर्मेशन है मैं आपको एक अलग से पिपिटी बना के वो अपलोड करूँगी और आप जरूर से ट्राइ कर manufacture एक बार अगर आसपास आपके कहीं अबलैबल है जरूर होगा बहुत से लोगों के पास होगा आप एक बार प्लांट को दो तीन वट लेकर आए अगर आपके पास तुरंत में नहीं है तो आप सेप्टिक इनका भी यूज थोड़ी के लिए कर सकते हैं अधरवाइस ये नीडिल आपको एजली मिल जाएगी आप ले सकते हैं कहीं भी तो उसका यूज करके आप एक पार इमैस्कुलेशन जरूर ट्राइ करें इसमें मैं और अभी क्रॉप पे द्रे-द्रे एमैस्कुलेशन पॉलेशन टेक्निक जो है वो अपडेट करती रहोंगे ओके स्टुएंट थैंक्यू वेरी मच्च